हर हर महादेव। देवों का देव महादेव जी के चरण में प्रणाम करती हूँ, मेरा प्रणाम स्वीकार हो। माता गौरा पार्वती के चरण में प्रणाम करती हूँ, मेरा प्रणाम स्वीकार हो। गणपति ललनवा के चरण में प्रणाम करती हूँ, मेरा प्रणाम स्वीकार हो। सब गुरु भाई बहना को चरण में प्रणाम करती हूँ, माता और पिताजी के चरण में प्रणाम करती हूँ, मेरा प्रणाम स्वीकार हो। गुरु भाई बहना, मैं एक आज फिर से एक नया कथा लेकर आई हूँ। एक कथा बहुत सुंदर कथा है, इस कथा को पूरा सुनिए और इसका रहस्य जानिए। आधी नहीं, आधी सुनने में शिव गुरु का अपमान है और पूरा सुनने में ज्ञान। तो गुरु भाई बहना, आप कथा सुनिए और समझिए। गुरु भाई बहना, कथा सुनकर एक लाइक कर दीजिए, या तो कमेंट बॉक्स में आपको कहानी अच्छा लगे तो अच्छा लिख दीजिए, और नहीं तो अच्छा नहीं है तो वो भी लिखिए कि बहन जी, या तो जिस लायक हैं वो बोले कि हाँ बहन जी या बिटिया या माता जी, एक अच्छा एक कथा अच्छा नहीं लगा, मैं उसमें खुश हो जाऊंगी। तो गुरु भाई बहना, चलते हैं कथा की ओर। गुरु भाई बहना, एक राजा थे। देखिए, बहुत पुरानी जमाने की कहानी है। एक राजा थे, राजा का नाम हरिदेवेंद्र था। हरिदेवेंद्र राजा और रानी जो थी कामोदा देवी थी, उसका नाम कामोदा देवी, कामोदा था। रानी का नाम कामोदा और राजा हरिदेवेंद्र। गुरु भाई बहना, राजा जो थे प्रतिदिन शिकार खेलने को लिए वन में जाते थे। शिकार मिले अथवा नहीं मिले, लेकिन राजा प्रतिदिन शिकार खेलने को लिए वन में जाया करते थे। गुरु भाई बहना, एक दिन का बात है कि बेमाता जो होती है, जो भाग्य लिखती है, बेमाता वन में बैठकर अकेली अपने स्थान पे और भाग्य लिख रही थी। और जो राजा हरिदेवेंद्र था उसका नजर पड़ गया और बोला कि ऐ बुढ़िया, क्या कर रही हो अकेले वन में बैठी? क्या तू रक्षिनी हो क्या? किसी को इंतजार में हो? बेमाता कहते हैं, हे पुत्र, मैं कोई राक्षसिनी नहीं हूँ और ना ही मैं किसी का आस देख रही हूँ। मैं तो किसी का जोड़ी का तोड़ रहा हूँ और किसी का जोड़ी बना रहा हूँ। गुरु भाई बहना, राजा कहते हैं, माता आपका बात को तो मैंने समझा नहीं। बेमाता कहती है, हे पुत्र, तुम्हें समझ में भी नहीं आएगा, मैं तो भाग्य लिख रहा हूं, तो भाग्य में किसी का जोड़ी का तोड़ रहा हूं और किसी का जोड़ रहा हूं, और क्या करूंगा। राजा बोला, महारानी माँ, हे भैया, मेरा भाग्य में क्या है मुझे बता दो। गुरु भाई बहना, राजा बोला, मेरा ब्याह होगा या नहीं? बेमाता बोली, अरे पुत्र, तुम्हें तो सात रानी पहले से है, और क्या तुम कहना चाहते हो? राजा इस बात से सुनकर बड़े संकोच में हो गए और सोचने लगे कि लगता है कि कोई साधारण बुढ़िया ये नहीं है, सचमुच में कोई ये देवी है। फिर भी ये राजा बोला, नहीं नहीं नहीं, मुझे तो विवाह हुआ, हुआ ही नहीं है। आप झूठ क्यों बोलते हैं माता, और अपने आप को कहते हैं मैं बेमाता हूँ, मेरा विवाह नहीं हुआ है, क्या मेरा विवाह नहीं होगा? बेमाता गुस्से में तमतमाती हुई, आंख उनका लाल हो गया जैसे रक्त गिर रहा है उस प्रकार। और माँ बेमाता कहती है, हाँ तुम्हारा विवाह होगा उसी से जो तुम्हारा जन्म रहेगा, तेरे बूंद से उसका जन्म रहेगा, तेरा बेटी रहेगा और तेने तेरी रानी का उदर से जन्म लेगा, उसी से तुम्हारा विवाह होगा, जाओ। इतना कहने पर राजा कहने लगे, हे माता, आप क्रोध ना हुए, ऐसा श्राप मुझे मत दीजिए। कहने लगे, श्राप मैं नहीं दिया हूँ, तेरा अंक में मैं लिख दिया हूँ, तेरा ये लिखा गया, तेरा सात रानी है और आठवीं रानी तेरा बेटी रहेगी। राजा बोला, माता सात रानी तो मुझे सचमुच में है, लेकिन संतान वाली एक भी नहीं है। कहने लगे बेमाता, तो ठीक है जाओ, अब संतान हो जाएगा। और बेमाता अंतर्ध्यान हो गए। जब अंतर्ध्यान हो गए तो राजा शौक कर इधर उधर देखने लगे और सोचते हैं राजा हरिदेवेंद्र कि अरे ये तो सही में कोई देवी थी। गुरु भाई बहना राजा अपना मुंह लटकाए घर वापस आ गए। उनकी रानी जो बड़ी रानी थी, रानी कामोदा देवी, और तो छह रानियां थी, लेकिन बड़ी रानी का हर आज्ञा राजा स्वीकारते थे। तो गुरु भाई बहना बड़ी रानी बोली, राजा साहब आप बड़े उदास में हैं, जिनका चेहरा पानी में रहता हुआ कमल के खीर की तरह, फूल की तरह खिलकर और सुहावन लगता है, उस तरह कमल का फूल खिलता है जैसा आपका चेहरा खिला हुआ रहता है। और आज तो लगता है कि कोई जंगल से सूखा हुआ पत्ता की तरह आपका मुंह हो गया है। कहते हैं राजा, ऐसा कोई बात नहीं है रानी, मैं तो कुछ बताना है, कुछ बताने के लिए सोच रहा हूं, पर बताऊं या नहीं। कामोदा रानी बोली, बोलिए राजा साहब क्या बात है। राजा बोला, जब आज हम जंगल में गए तो जंगल में शिकार करने ही करने ही शुरू किए थे कि एक बुढ़िया पर नजर पड़ा और बुढ़िया अपने आप को बोली कि मैं बेमाता हूँ, किसी का जोड़ी का तोड़ रहा हूँ और किसी का जोड़ रहा हूँ। तो मैंने बोला कि मेरा भाग्य में क्या है? तो वो माता बोले, तुम्हें तो सात रानी है। हमने झूठ बोला कि मेरा एक भी रानी नहीं है, तो क्या कहूँ। वो बोल दिए कि ठीक है, तो आठवीं रानी तेरा ही बेटी होगा। गुरु भाई बहना उस समय पांच मास की ए रानी कामोदा देवी गर्भवती थी और अपने पति से चुपके हुए थी, सरप्राइज देना चाहती थी कि जब मेरा ओद्र से पुत्र जन्म लेगा तभी बताएंगे राजा को। गुरु भाई बहना मन ही मन सोचती है कि अरे मैं तो पुत्र का जन्म दूंगा, मैं थोड़ी ना पुत्री का जन्म दूंगा। कैसे? बोली कि राजा साहब ऐसा बात भूल जाइए, कोई वो बेमाता नहीं होगी, वो कोई होगी वन के लकड़ियां काटने वाला, कोई ऐसा होगा। गुरु भाई बहना राजा चिंतित रह गए, लेकिन रानी उन्हें हंसाते खिलाते बुलाते और उस बात को भुला दी। गुरु भाई बहना जब नौवां महीना हुआ, नौवां महीना हुआ तो इसे प्रसव हुआ, जो रानी थी उसका प्रसव हुआ, बच्चा हुआ, बच्चा जन्म लिया। दाई को बुलवाई और दाई और दासी दोनों आई। लड़की जन्म लिया तो रानी कहती है दासी का, सुन का सुन हो रे हमारे आज पिताजी के दाई वारे, अरे सुन ले मन चित लगाई जी। हमारो जे बेटी अरे दैवा अमुखना देखाई आज, अरे ले ले वो चुंदरी में लपेटी जी। काटी गवड़वाए दैया आभरे तो दिहाज, अरे राजा जी के मुकवाना देखैया। गुरु भाई बहना कन्या जो जन्म ली थी वो बड़ी सुंदर थी। अब ये रानी सोचती है कि मेरा ओद्र से लड़की जन्म लिया है, राजा को तो बताए हुए नहीं करेंगे, और बिना बताए इसको गड्ढे में कटवा के भरवा देंगे तो कैसे राजा से विवाह होगा। गुरु भाई बहना दाई ले ली कपड़ा में लपेट के और लेकर, और जो कुम्हार का मटखान होता है उसी मटखान में एक गड्ढे करके गुरु भाई बहना और इसको गला नहीं काटी, मटखान में ले जाके और पतई से झांक दी और चली आई। गुरु भाई बहना जब चली आई, कुम्हार और कुम्हारिन दोनों गए मिट्टी लाने को लिए, तो बच्ची पूरा चिल्ला चिल्ला के रो रही थी, क्योंकि तुरंत का बच्चा जन्मा हुआ था तो पूरा रो रही थी। और कुम्हारिन कहती है अपने पति से, हे स्वामीनाथ, लगता है किसी चीज का आवाज है, कहाँ रो रहा है? गुरु भाई बहना कुम्हार भी बोला, हाँ देवी, लगता है प्रिय कोई रो रहा है बच्चा। अब इधर उधर ढूंढते ढूंढते पतई से छिपा हुआ बच्चा मिल गया। गुरु भाई बहना पतई को हटाकर कुम्हारिन बच्चे को गोद में लेकर अपना सीने से लगा ली और उसका संतान नहीं था। कहती है कुम्हारिन कि हे स्वामीनाथ, मेरा आश्रय पूरा हो गया, मेरा एक भी संतान नहीं था, लेकिन आज मैं संतान वाली हो गई हूँ। इसे पोसेंगे, पालेंगे और बड़ा करेंगे और खूब पढ़ाएंगे इसे, और एक राजा के घर में विवाह करेंगे। इसका रूप तो देखिए, देवी दुर्गा की तरह इसका रूप है। गुरु भाई बहना कुमार और कुमारी मट्टी नहीं लिए और घर आ गए। घर आ गए, अपना सीने से लगाए तो उसका दूध होने लगा और अपना दूध बेचारी पिलाने लगी। गुरु भाई बहना धीरे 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 वो पोसने पालने लगी। और जो कुम्हारिन थी, कुम्हारिन और कुम्हार दोनों मट्टी लाने जाने जाते थे। तो लड़की धीरे धीरे बड़ी हो गई तो कहने लगी, माँ अब तुम मिट्टी लाने नहीं जाएगी, अब मैं जाऊंगा मिट्टी लाने, तुम थोड़ी सी लाती हो और मैं ज़्यादा मिट्टी लाऊंगा। गुरु भाई बहना अपने माता पिता के मदद करने के लिए मिट्टी जाकर लाने लगी और अपने पिता के काम करने लगी, हड़िया बर्तन बनाने लगी, ढकनी चूका बनाने लगी। गुरु भाई बहना जो भी कुम्हार काम करते हैं, कितना जगह प्रजापति कहते हैं, कितना पांडे जी कहते हैं, कितना कुम्हार कहते हैं, तो गुरु भाई बहना मेरे घर तो उसे जो मट्टी का काम करते हैं उसे कुम्हार कहते हैं, तो मैं कुम्हार ही बता रही हूँ। बेचारी वो लड़की भी काम करने लगी लगी अपने पिता की तरह। अब धीरे धीरे वो बारह बरस की सुंदर एक कन्या हो गई। उसका रूप जो था देवी की तरह सज गया। इतना सुंदर रूप, इतना सुंदर रूप कि देखते ही देखते लगता था कि जो देखता है वो देखते ही रह जाता है। गुरु भाई बहना जब ऐसा देखे राजा कि किसका बेटी है, इसका रूप अजनबी है, और वही राजा जिस राजा की वो कन्या थी उसी राजा उसी रास्ते से शिकार खेलने जाते थे और नजर पड़ गया। जब नजर पड़ा गुरु भाई बहना तो राजा कहते हैं कि अरे ये किसका बेटी है, बड़ा सुंदर है। उस लड़की से पूछे तुम्हारा घर कहाँ है और पिता का नाम क्या है? तो लड़की बोली मेरे पिताजी का खेखड़ा कुम्हार नाम है और मैं खेखड़ा कुम्हार का बेटी हूँ। बोलिए क्या कहना है? गुरु भाई बहना राजा जो थे, राजा बोले कि ठीक है जाओ घर। लड़की चली गई और राजा वापस लौट कर आकर और अपने रानी के पास बैठकर कहते हैं कि रानी मैं विवाह करना चाहता हूँ। तो गुरु भाई बहना पहले के राजा कई विवाह करते थे, और सारा रानियां उनको मिलजुल कर रहती थी और कई बच्चे भी राजा को रहते थे। सात रानी, दस रानी, आठ रानी, ऐसे करके पांच रानी, चार रानी, एक एक राजा ब्याह करते थे। गुरु भाई बहना, ये जो राजा थे अपने बड़ी रानी से बोले कि विवाह करेंगे। बोले कि महाराज कहाँ? तो एक खेकड़ा कुमार का बेटी है, उसी के यहाँ आप नाई को और ब्राह्मण को भेज दीजिए शगुन लेकर। गुरु भाई बहना बड़ी रानी बोली, महाराज हम लोग तो पहले से साथ हैं, आठवीं रानी आप लाना चाहते हैं? गुरु भाई बहना राजा मुस्कुराते हुए बोले, क्या तुम्हें दिक्कत है क्या? बड़ी रानी बोली, महाराज मुझे क्या दिक्कत, खाने और पहनने से मतलब है। कहने लगे उससे ब्याह करेंगे तो हो सकता है संतान हो जाए। गुरु भाई बहना ये तो सोची थी कि मेरा कन्या जो ओद्र से जन्म लिया था वो तो मर गई होगी, वो तो जिंदा हुई जिंदा नहीं होगी, इससे क्या पता कि वही कन्या है। नाई को बुलाकर और ब्राह्मण को बुलाकर शगुन भेजवा दिया कुम्हार के घर। गुरु भाई बहना कुम्हार कहते हैं कि मैं राजा से विवाह अपने बेटी को नहीं करूंगा। तो आई माई दाई जो टोला पड़ोसन के थे कहने लगे, राजा साहब राज के घर से आपके यहाँ शगुन आया है, आप स्वीकार कर लीजिए और विवाह के लिए तैयार हो जाइए। आप अपना बेटी का विवाह राजा से कर दीजिए। गुरु भाई बहना कुम्हार बेचारा तैयार हो गए और राजा अपना बारात का तैयारी कर लिया। ब्राह्मण वहां से आ गए लौटकर और नाई राजा जो थे राजा तैयारी कर लिए गुरु भाई बहना बारात का, और बारात के तैयारी करके बारात साज के उसके यहाँ कुम्हार के घर लेकर गए और चौका पर बैठे अपने बेटी के साथ गठबंधन हुआ, मांग में सिंदूर भर दिए और सिंदूर भर के और उनसे शादी कर लिए, मंगलसूत्र पहना दिए, फेरे ले लिए। गुरु भाई बहना बेटी के साथ विवाह होकर और घर लौट गए। घर लौट गए तो बड़ी रानी जो थी शाम का समय में सुहाग से सजा रही थी और उनका घर में एक गरबैया पक्षी रहती थी और गरबैया गरबैनी दोनों रहती थी। तो गुरु भाई बहना ओ गरबैया कहती है अपने गरबई से, कि आज कुछ अनज अजनब, आज कुछ अनोखी होने वाला है, आज बड़ा अद्भुत हो जाएगा, आज बहुत बड़ा बुरा होने वाला है। गरबैया की पत्नी कहती है, आज क्या होगा स्वामी, आज तो राजा के ब्याह हुआ है और राजा अपने सुहाग सेज पर जाएंगे अपने पत्नी के साथ। कहते हैं कि देखो राजा के तो सात रानी पहले से है। तो उनकी पत्नी बोली हाँ, तो आठवां रानी है जो जानती हो कौन है? बड़ी रानी का बच्चा हुआ था वो तो, तो देखी थी। तो गरबैया की पत्नी बोली हाँ स्वामीनाथ देखे थे। तो जब जन्म हुआ था तो दाई के हाथ भेजा दिया था कि इसको जाके काट के गाड़ देना, लेकिन दाई को ये काटा नहीं गया। दाई बेचारी एक गड्ढे में पतई से छिपा के बच्ची को और वापस आ गई थी। और कुम्हार जो था, कुम्हार मिट्टी लेने आया और उस बच्ची को क्या किया कि उठा लिया और पोस लिया। आज वही बच्ची से राजा का विवाह हुआ है। ये राजा जो हैं आज बहुत बड़ा अनर्थ करने करेंगे। मांग में तो सिंदूर भर दिए हैं, लेकिन आज की रात बिता लेंगे तो दुनिया में बाप और बेटी का लाज नहीं रहेगा, कोई बाप और बेटी नहीं समझेंगे। ये जो गरबई है वो कहती है कि हे भगवान, हे महादेव, इस बात को यदि कोई सुनता होगा तो रानी से या राजा से बता देंगे तो इतना बड़ा अनर्थ होने से रुक जाएगा। गुरु भाई बहना, ये जो रानी थी, रानी कामोदा देवी सुन रही थी सारी बात, और फूल जो हाथ में ली हुई थी, डाली सजा रही थी, फूल का हाथ का डाली छूट गया, सुहाग सेज का सजा हुआ सब तोड़ फोड़ कर दी और सवा हाथ धरती लिप के दूध से, और कब थोड़ी भगवान के ध्यान करके और कहती है कि हे धरती माता तू फट जा और हम तेरे गोद में आकर और अपने आत्मा को शांति दे देंगे। गुरु भाई बहना विनती करके आराधना कर रही थी और धरती फट गया कि जो दाई दासी थे वो दौड़े दौड़े राजा के पास गए और कहने लगे कि हे राजा साहब, आपको नहीं पता, रानी तो धरती फटने के लिए धरती से प्रार्थना कर रही है। पता नहीं किस कारण रानी धरती के गोद में जाना चाहती है, धरती माता के गोद में। गुरु भाई बहना खबर मिलते ही राजा दौड़े दौड़े आए, तब तक धरती फट चुका था और रानी अंदर जा रही थी धीरे धीरे धरती माता के गोद में। और ये जो राजा थे, राजा कहने लगे कि ही रानी, आप क्यों धरती में छपित हो रहे हैं? ये रानी कहती है कि राजा साहब, मैं आपसे एक बहुत बड़ा बात छिपाया हूं, उसी बात के लिए मैं धरती के गोद में जा रहा हूं। मैं आपके मुंह दिखाने लायक नहीं हूं और आप जो विवाह किए हैं वो कोई और नहीं, वो मेरा ओद्र से वो कन्या जन्म ली थी और आपके लाज बचाने के लिए हम उसे मटखान में फेंकवा दिए थे और कुम्हार ने पोस लिया है और उसी कन्या से आपका विवाह हुआ। गुरु भाई बहना राजा बोले, ये सब तुम्हें कैसे पता चला? रानी कहती है कि ये सब पता मुझे ऐसे चला, एक गरबैया और एक गरबैनी दोनों बात कर रहे थे और उनका बातें मैं सुनकर और ऐसा आपसे कह रहा हूं, हे राजन, इसे पुत्री का मान दीजिए, इसे सुहाग सेज पर मत ले जाइएगा और मैं धरती माता के पास गोद में जा रहा हूं, आप दोबारा कभी नहीं मिलेंगे। गुरु भाई बना बड़ी रानी जो थी सती थी, उसका बेटी से राजा का विवाह हो गया तो कैसे अपने सौतन बना सकती, सौतन बना ली और उसका मुंह कैसे देख सकती थी। वो शर्म के मारे भगवान से प्रार्थना करके, धरती से प्रार्थना करके और धरती में समा गई। गुरु भाई बहना, ये जो राजा थे, राजा इस बात को पता करने के लिए चले गए कुम्हार के पास और कुम्हार के पास जाके कुम्हार इनसे बोले, कुम्हार से कि इस कन्या को आप कहाँ से लाए थे? बोली कि मेरा कन्या तो मिट्टी का मिटखान में पड़ी हुई थी, घास पताई से ढकी थी, मैं उसे पोस लिया और मेरा कोई संतान नहीं था तो मैं इसका विवाह कर दिया। आप, आपने देखा तो आप लोहा गए और आपसे विवाह किया। गुरु भाई बहना, ये राजा बोला कि ये तो मेरा कन्या थी और मैंने तो पाप कर दिया। गुरु भाई बहना राजा भी इतना बात सुनकर और अपना प्राण को त्याग दिए। कुम्हार की बेटी कुम्हार के पास चली गई और कुम्हार ने उसके दूसरे दूसरे के साथ विवाह कर दिए और बेटी सुखी जीवन बिताई। राजा भी शर्म के मारे अपना प्राण त्याग दिए। तो गुरु भाई बहना, बेमाता जो गुस्से में श्राप दी थी, ये नहीं कि लिखा हुआ था, गुस्से में किसी को छोटा किसी को इतना छोटा भी नहीं समझना चाहिए। एक मछली भी श्राप देती है गंगा को, जो कि गंगा सूख के बालू रेत हो जाती है, लेकिन बिना पानी के मछली भी नहीं रह सकती है। उसी तरह राजा को श्राप बेमाता दिए और राजा को लगा कि ये तो बुढ़िया है। तो गुरु भाई बहना, मेरा वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। और गुरु भाई बहना, लाइक तो आप करना भूल ही जाते हैं, तो लाइक कीजिए या नहीं लाइक करते हैं तो कमेंट बॉक्स में आपको कहानी जैसा लगे वैसा ज़रूर लिखिए। और मैं इंस्टाग्राम पे भी हूँ, मैं इंस्टाग्राम पे भी हूँ, मैं फेसबुक पे भी हूँ। मेरा फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे फॉलो कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। धन्यवाद। हर हर महादेव, घर घर महादेव। प्रेम से बोलिए शंकर भगवान की जय।